हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। आज का जो हम प्लान लेकर आए हैं वो है हमारा साढ़े बाईस फीट बाय साठ फीट का प्लान, यानी कि साढ़े बाईस फीट इसका फ्रंट रहेगा और साठ फीट इस प्लान की लंबाई रहेगी। इस प्लॉट की जो फेस डायरेक्शन रहेगी वो साउथ वेस्ट में रहेगी और अदर साइड इस प्लॉट की प्रॉपर्टी होगी। ठीक, इस प्लॉट के अगर हम स्क्वायर फीट में बात करें तो एक ये है हमारा एक हज़ार तीन सौ छप्पन स्क्वायर फीट का प्लॉट। गज में बात करेंगे तो ये हमारा डेढ़ सौ यानी कि वन फिफ्टी गज का प्लॉट है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप भी अपने घर का नक्शा हमसे बनवाना चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर हमने स्क्रीन पर दे रखा है, तो वहाँ से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा इसका एक मंजिल बनाने में कितना खर्चा आएगा, कितने कॉलम्स इसमें दिए जाएंगे, कॉलम साइज़ क्या रहेगा, ये सब मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। इस पूरे प्लान के अंदर हमने चार बेडरूम प्रोवाइड किया है, living area plus dining area दिया है, किचन प्रोवाइड किया है, पूजा रूम है, कॉमन टॉयलेट बाथरूम हमने दिया है, सेपरेट स्टेयर्स दिए हैं, पार्किंग एरिया हमने इसके अंदर प्रोवाइड किया है। डायमेंशंस की बात कर लेते हैं तो स्टार्ट करते हैं car parking से। ये है हमारा car parking का एरिया, 11 फीट 5 इंच बाय 12 फीट की आपको यहाँ पर car parking मिलेगी। तो यहाँ पर आपकी छोटी कार इजीली आ जाएगी। यहाँ पर आपको मिलता है गार्डन एरिया, 11 फीट बाय 6 फीट 2 इंच का आपको यहाँ पर गार्डन एरिया मिलेगा। तो यहाँ पर आप अपने प्लांट्स लगा सकते हो, तो ये आपका गार्डन एरिया का पोर्शन मिल जाएगा। जैसे आप आगे बढ़ोगे तो यहाँ पर हमने स्टेयर्स प्रोवाइड किए हैं, तीन फीट चौड़ी हमने स्टेयर्स यहाँ पे दी हैं, तो यहाँ से आप अपने फर्स्ट फ्लोर पर जा सकते हैं। स्टेयर्स हमने बिल्कुल सेपरेट दी हैं, अगर आप अपना फर्स्ट फ्लोर रेंट पर उठाना चाहते हैं तो जो भी किराएदार होंगे वो इसको यूज़ कर सकते हैं। फिर यहीं से हमने फिर यहाँ से हमारी एंट्री होती है तो यहाँ पर हमने एक बेडरूम प्रोवाइड किया है, 11 फीट बाय 12 फीट का आपको यहाँ पर एक बेडरूम मिलेगा। यहाँ पर बेड आ जाएगा, सामने टीवी आ जाएगा, यहाँ पर वार्डरोब आ जाएगा। इस बेडरूम की विंडो एक यहाँ पर आएगी, चार फीट चौड़ी विंडो हमने एक यहाँ पर रखी है और दूसरी विंडो हमने यहाँ पर दी है जो हमारे इस वाले ओटीएस से कनेक्ट है। तो तीन फीट चौड़ी विंडो हमने इसकी यहाँ पर प्रोवाइड की है। बेडरूम के बराबर में यहाँ पर आपको मिलेगा लिविंग एरिया, आप देख सकते हो ये आपका लिविंग एरिया का पोर्शन है। 11 फीट बाय 11 फीट का आपको यहाँ पर लिविंग एरिया मिलता है। 11 फीट बाय 11 फीट का आपको यहाँ पर लिविंग एरिया मिलता है। जो भी गेस्ट होंगे वो यहाँ पर बैठ सकते हैं। ठीक, इस लिविंग एरिया की विंडो हमने यहाँ पर रखी है, चार फीट चौड़ी विंडो हमने इसकी यहाँ पर प्रोवाइड की है। फिर जैसे ही आप आगे बढ़ोगे यहाँ पर आपको मिलेगा किचन। यहाँ पर हमने ओपन किचन बनाया है, आठ फीट बाय नौ फीट का आपको यहाँ पर ओपन किचन मिलेगा।
इस किचन की विंडो हमने यहाँ पर दे रखी है, तीन फीट चौड़ी विंडो रखी है, जो हमारे ओटीएस से कनेक्ट है, ये हमारा ओपन एरिया रहेगा। तो किचन की जो भी स्मेल होगी वो इस विंडो के थ्रू पास आउट हो जाएगी। ये जो हमारा ओटीएस है, ये हमारा तीन फीट बाय नौ फीट का ओटीएस रहेगा। जाल जो पड़ेगा वो हमारे तीन फीट बाय चार फीट के पोर्शन पे जाल आएगा, बाकी के पोर्शन पे स्लैब आएगी। जैसे आप आगे बढ़ोगे, ये पूरा आपका डाइनिंग टेबल, डाइनिंग, ये डाइनिंग एरिया हो जाएगा। यहाँ पर आपकी डाइनिंग टेबल ईजिली आ जाएगी। फिर यहाँ पर आपको मिलता है सेकंड बेडरूम, 11 फीट बाय 12 फीट का आपको यहाँ पर सेकंड बेडरूम मिलता है। इस बेडरूम की विंडो हमने इस वाले ओटीएस से कनेक्ट कर रखी है। तो ये हमारा सेकंड बेडरूम हो जाएगा। यहाँ पर आपको मिलता है एक छोटा सा पूजा एरिया, छः फीट बाय छः फीट सात इंच का आपको यहाँ पर पूजा एरिया मिलेगा। फिर जैसे आप आगे बढ़ोगे, यहाँ पर आपको मिलता है कॉमन टॉयलेट बाथरूम, सात फीट बाय चार फीट का आपको यहाँ पर कॉमन टॉयलेट बाथरूम मिलेगा। और यहाँ पर वॉश बेसिन के लिए हमने पोर्शन बनाया है। फिर यहाँ पर आपका एक छोटा सा जाल आ जाएगा, दो फीट बाय दो फीट का जाल प्रोवाइड होगा, जो इसकी कॉमन टॉयलेट बाथरूम की स्मेल है वो इसके थ्रू पास आउट हो सके। जैसे आप आगे बढ़ेंगे, आप आ जाएंगे अपने बेडरूम्स की तरफ। ये आपका तीसरा और चौथा बेडरूम है। इन दोनों बेडरूम के साथ आपको मिलेगा अटैच टॉयलेट बाथरूम। ये आपका तीसरा बेडरूम है, 11 फीट बाय 12 फीट का आपको यहाँ पर तीसरा बेडरूम मिलता है। इस बेडरूम की एक विंडो यहाँ पर आएगी चार फीट चौड़ी, और इस बेडरूम के साथ आपको मिलेगा अटैच टॉयलेट बाथरूम, सात फीट बाय चार फीट का आपको यहाँ पर अटैच टॉयलेट बाथरूम मिलेगा इस बेडरूम के साथ। इस बेडरूम में से हमने डोर प्रोवाइड किया अपने ओटीएस में आने के लिए। ये हमारा ओपन पोर्शन रहेगा, सात फीट नौ इंच बाय चार फीट का आपको यह ओपन एरिया मिलेगा। इसमें जाल जो पड़ेगा वो तीन फीट बाय चार फीट के पोर्शन पे जाल पड़ेगा, बाकी के पोर्शन पे स्लैब आएगी। तो यहाँ पर आप अपने कूलर भी रख सकते हैं। इसी तरह से ये हमारा सेकंड बेडरूम है, वो फोर्थ बेडरूम है, ग्यारह फीट बाय बारह फीट का। यहाँ पर आपको फोर्थ बेडरूम मिलेगा। इस बेडरूम के साथ आपको मिलता है अटैच टॉयलेट बाथरूम, सात फीट बाय चार फीट का आपको यहाँ पर अटैच टॉयलेट बाथरूम मिलेगा। इसका वेंटिलेशन हमने यहाँ दे रखा है, दो फीट चौड़ा वेंटिलेशन है। इसकी जो भी स्मेल होगी वो इसके थ्रू पास आउट हो जाएगी। इस बेडरूम में से भी हमने डोर प्रोवाइड किया अपने ओटीएस में आने के लिए। तो ये था हमारा साढ़े बाईस फीट बाय साठ फीट का प्लान। इस पूरे प्लान के अंदर हमने टोटल कॉलम्स जो दिए हैं वो 18 कॉलम्स प्रोवाइड किए हैं। कॉलम साइज़ जो हमने रखा है वो 9 इंच बाय 12 इंच का कॉलम साइज़ प्रोवाइड किया है। और इसका एक मंजिल बनाने में जो लगभग खर्चा आएगा वो 16 लाख के आसपास आएगा। तो ये था हमारा आज का प्लान। आशा करते हैं प्लान पसंद आया होगा। अगर प्लान पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मुलाकात होती है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर। तब तक के लिए।